हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप? देखो आप सभी की खास डिमांड पर हम आ गए हैं स्केरी टीचर के घर पर, क्योंकि आप लोगों ने मुझको बहुत सारे कमेंट करके बताया कि स्केरी टीचर के घर पर सब कुछ बदल गया है। बोले तो लगभग सारे मिशन ही बदल गए हैं। तो चलो बिना टाइम बर्बाद किए मिस्टी की पुंगी बजाते हैं।
आज जो भी बच्चा होमवर्क करके नहीं आया उसकी बजा दूंगी पुंगी, डंडा मारूंगी, खोल के लूंगी। अगर मेरे सामने रोने की नौटंकी करोगी तो मैं नहीं पिघलूंगी। और अगर कोई शरारती बच्चा मेरे घर में घुस आया तो उसकी बैंड बजा दूंगी। अरे वाह, कितना अच्छा दिन है, आज तो बच्चों को पीट कर मजा ही आ जाएगा। वो तेरी की, ये क्या लिखा है, जिसको कल पीटा था वो स्कूल छोड़कर भाग गया। <laughs>
अरे दोस्तों ये मिस्टी तो है बहुत ही ज्यादा खतरनाक, इसलिए आज हम मिस्टी की बजाएंगे पुंगी। तो चलो बिना टाइम बर्बाद किए मिस्टी के घर के अंदर चलते हैं। अरे दरवाजा, चलो इसको खोल देता हूँ। अरे मिस्टी तो उधर सामने ही है, तो मैं यहीं कहीं छुप जाता हूँ। हाँ ये अलमारी ठीक रहेगी। ओहो ये क्या है दोस्तों, इस अलमारी के अंदर तो पड़ा है हथियार, तो हम क्यों छुपे, चलो इसी हथियार से करेंगे मिस्टी पे वार। ओहो मिस्टी तो कहीं चली गई बरखुरदार। अब जल्दी से इसको मेज पर रखो और ऊपर रख दो अखबार, और अब जल्दी से भागो अपने घर में, वरना मिस्टी पकड़ के मारेगी घूसे दो चार।
सारे डंडे बैग में रख लिए हैं, बस अब जल्दी से अखबार पढ़कर स्कूल जाऊंगी और बच्चों को पेल लूंगी। टपाटप टपाटप। उई, ये क्या हुई? अब मैं कैसे मारूंगी बच्चों को? मम्मी, वो वो वो, अब मेरा क्या होगा? लगता है आज तो स्कूल से छुट्टी लेनी पड़ेगी।
5 minutes later.
चलो स्कूल नहीं गई तो इसी बात पर पार्टी हो जाए, क्योंकि बच्चों को पीटने के लिए सेहत भी तो बनानी है। पता नहीं इतनी अच्छी अच्छी आइडिया मैं सोच कैसे लेती हूँ। वाह भाई वाह, चलो इसको यहीं पर रखकर सोच लाती हूँ।
अरे वाह दोस्तों, आज तो मिस्टी की स्कूल की छुट्टी करवा के सभी बच्चों की मौज ही हो गई। तो हम चलते हैं मिस्टी के घर में। अरे देखो मिस्टी तो उधर कहीं जा रही है, तो चलो चले मिस्टी के घर के अंदर। ओहो वाह दोस्तों, ये कितनी अच्छी खुशबू आ रही है, मगर ये आ कहाँ से रही है? ओहो देखो यहाँ टेबल पर तो कितनी मस्त डिश पड़ी है। अरे बाबा, और अगर मैं इसको अभी उठाकर खाने बैठा फिर तो मिस्टी मुझे आकर मारेगी टपा टप टपा टप। और ये बहुत ज्यादा गर्म भी है, इसलिए मैं इसको उठाकर भी नहीं भाग सकता। तो क्या करें दोस्तों, हाँ आइडिया, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, इसलिए ऐसा करता हूँ जल्दी से इसी नमक को इस पूरी डिश में अच्छे से डाल देता हूँ और मिस्टी के यहाँ आने से पहले ही 9 2 11 भी हो जाता हूँ। आओ मिस्टी, अब जल्दी से बैठकर अपनी स्पेशल वाली डिश का मजा लो।
हाँ, ठंडा होने से पहले खा लेती हूँ। ओए, ओहो, चम्मच से तो बच्चे खाते हैं, असली मर्द तो ऐसे ही गटक जाती है। ओ mummy,
A few moments later.
मेरी तो किस्मत ही खराब है, खाना छोड़ो अब तो गाना बजाना ही सुन लेती हूँ।
ओह दोस्तों, मैंने पिछली बार मिस्टी के खाने को बिगाड़ दिया था। मुझको लगा था कि अब मिस्टी सुधर जाएगी, लेकिन लातों के भूत कहाँ बातों से मानने वाले हैं। और अब तो मिस्टी ने इतना ऊंचा ऊंचा म्यूजिक बजा के पूरे मोहल्ले वाले लोगों के कान में दर्द कर दिया है। इसलिए सभी मोहल्ले वालों ने मिलके मुझको अपना मसीहा बनाया है कि मैं जाकर मिस्टी को समझाऊं। अरे मिस्टी, अपने म्यूजिक को कंट्रोल कर लो।
जा, मैं नहीं करती कम, जो करना है कर ले, और मेरे घर आया तो तेरी टंगिया तोड़ दूंगी।
अरे ये क्या दोस्तों, मिस्टी ने तो मुझको चैलेंज दिया है, लेकिन मिस्टी को नहीं पता कि मैं हर चैलेंज की वाट लगा देता हूं। तो चलो संभल संभल कर मिस्टी के घर के अंदर चलते हैं।
ओए लगड़ बग्गे कहाँ घुसता आ रहा है?
अरे मिस्टी, अभी तुमने ही तो मुझको चैलेंज दिया था कि घर के अंदर आओ। दोस्तों ये मिस्टी तो पागल कुत्तों के जैसे मेरे पीछे लग गई है। हाँ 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 दोस्तों, अब मिस्टी मुझको देख ही नहीं पा रही, अंधी मिस्टी। तो चलो हम जल्दी से अब टीवी रूम को ढूंढते हैं। नहीं, ये तो स्टडी रूम है और ये रहा टीवी रूम। तो चलो जल्दी से दरवाजे को कर देते हैं बंद। और दोस्तों ये रहा टीवी जिसमें से आ रहा है इतना ज्यादा शोर। तो मैं क्या करूं जिससे टीवी का बन जाए मोर, और मैं टीवी को दूंगा तोड़। लो दोस्तों, हमको तो मिल गया क्रोबार, जल्दी से इसी को देता हूं टीवी के अंदर घुसोड़। और लो दोस्तों, हमारा काम तो हो गया। अब मोहल्ले वाले सभी लोग खुश भी हो जाएंगे। तो जाकर सभी लोगों को खुशखबरी देता हूं। अरे मोहल्ले वालों, जल्दी से मिठाई बांटो, क्योंकि मैंने मिस्टी के साथ साथ उनके टीवी की भी वाट लगा दी है।
हाय दया, ये क्या हुई? मेरा टीवी कैसे टूट गई? इसका तो हो गया टाटा थई। मम्मी मैं मर गई।
2 hours later.
आज तो मैं माता के जगराते में जाऊंगी और फिर बहुत सारा भंडारा खाऊंगी, लेकिन बाद में सबको परेशान करके आऊंगी।
अरे दोस्तों, ये Scary teacher ने तो सबको परेशान करने के लिए कितना खतरनाक प्लान बनाया है, लेकिन इस मोहल्ले का अच्छा बच्चा होने की वजह से मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं जाकर Scary teacher को रोकूं ताकि वो किसी को परेशान ना कर पाए। मगर ये क्या, यहाँ तो टीचर ने ताला लगा दिया है। लेकिन मिस्टी, तुम्हें नहीं पता कि मेरे पास अंदर आने के बहुत सारे तरीके हैं। हा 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 हा। अरे गाइस, ये मिस्टी अंदर क्या बना रही है? लगता है कि Scary teacher सब लोगों को परेशान करने के लिए कोई खिचड़ी बना रही है। और देखो गाइस, शायद मिस्टी यही ड्रेस पहनकर जगराते में जाना चाहती है, मगर मुझे ये ड्रेस कहाँ मिलेगी, कहाँ मिलेगी। क्या करूं क्या करूं? उड़ी बाबा, ये क्या, मिस्टी ने यहाँ पर कैंची क्यों रखी है? मुझे लगता है कि ये कैंची हमारे कुछ काम आएगी। ओ तेरे की गाइस, यहाँ इस दरवाजे पर तो मिस्टी की इतनी बड़ी वाली फोटो लगी है और ये वही फोटो है जो नीचे थी। तो चलो हो ना हो, मुझको लगता है कि इसी रूम में हमको वो ड्रेस मिलेगी। तो कहाँ है ड्रेस? ओहो, ये तो खाली है, यहाँ पर भी कुछ नहीं है। मिस्टी ने वो कहाँ रखी होगी? उड़ी बाबा, ये रही दोस्तों वो ड्रेस। Scary teacher को क्या लगता है कि वो ड्रेस को पहनकर माता रानी के जागरण में जाकर सबको परेशान करेगी? और लो, ये ड्रेस तो कट गई और इसी के साथ मिस्टी का प्लान भी फुस हो गया। और अब मिस्टी के आने से पहले 9 2 11 हो जाओ और सब मिलकर बोलो जय माता दी।
उई बाबा, ये क्या हुई? अब मैं जाकर सब लोगों को परेशान कैसे करूंगी? ओहो, मेरे हाथ से ये मौका भी चला गया।
The next morning.
ही ही ही, कल पता नहीं कैसे मेरी ड्रेस फट गई, लेकिन मैंने निक्की मम्मी की ड्रेस चुराकर अच्छे से भंडारा खाया और सभी को परेशान भी किया।
अरे दोस्तों, कल तो मिस्टी ने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। मैंने तो उनकी ड्रेस को ठिकाने लगाया था, मुझको लगा था कि अब वो किसी को भी परेशान नहीं करेगी, लेकिन Scary teacher तो मेरी मम्मी की ड्रेस चुरा कर ले गई। अब तो ये बात मेरे घर तक आ गई है, इसलिए अब Scary teacher और मेरे बीच युद्ध होगा, युद्ध। मिस्टी, मैं आ रहा हूँ तुम्हारी पुंगी बजाने के लिए। मगर गाइस, ये मिस्टी है कहाँ? ओहो, वो तो गई किसी कमरे में। तो चलो हम भी अंदर चलते हैं धीरे धीरे। ओ गाइस, यहाँ तो सब कुछ शांत है। उड़ी बाबा, ये क्या पड़ा है? सुई। अब तो मैं ये मिस्टी को चुभा दूंगा और फिर वो करेगी उई उई उई। अरे ये क्या, मेरे पापा का कच्छा और इसे भी मिस्टी चुरा लाई। तो मैं क्या करूं क्या करूं? हाँ आइडिया, सुई को रखा सोफे पर और ऊपर से रख दिया पापा जी का कच्छा। अब आएगा ना मजा। और देखो गाइस, मिस्टी भी इधर ही आ रही है। आओ मिस्टी आओ, मैंने तुम्हारे लिए जाल बिछा दिया है। और तब तक गाइस हम भी जल्दी से छुप जाते हैं।
उई, मुझे लग गई सुई। जरूर इसके पीछे निक का हाथ होगा। अब तो निक गया।
12 seconds later.
निक के बच्चे ने मेरी बैंड बजाई, इसलिए मैंने उसकी बिल्ली चुराई। अब जैसे ही निक अपनी बिल्ली को ढूंढता हुआ आएगा तो उसको भी इसी बिल्ली के साथ टॉर्चर रूम में बंद कर दूंगी।
अरे गाइस, आज तो Scary teacher ने सारी हद ही पार कर दी। मैंने तो मिस्टी के साथ छोटा सा प्रैंक किया था, लेकिन मिस्टी ने तो मेरी प्यारी बिल्ली को चुरा लिया। अब मैं क्या करूं, कैसे बिल्ली को अपने घर वापस लेकर आऊं? मिस्टी ने तो बेचारी बिल्ली को कुछ भी नहीं खिलाया होगा। तो दोस्तों, अगर आप भी एनिमल से प्यार करते हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो और अपने फेवरेट पेट का नाम भी कमेंट बॉक्स में बताओ। मगर गाइस, अब मैं क्या करूं, मिस्टी ने तो घर में हर तरफ जाल ही जाल जाल बिछा रखे हैं। पता नहीं ये मिस्टी का टॉर्चर रूम कहाँ पर होगा। और अब तो हमको उस दुष्ट मिस्टी से बचते हुए बिल्ली को भी ढूंढना होगा। अरे मिस्टी, तुमने मेरे बिल्ली को कहाँ छुपाया हुआ है, जल्दी से बताओ।
मैं नहीं बताऊंगी, तुझे जो करना है कर ले।
अरे गाइस, ये मिस्टी तो बड़ी खतरनाक है। अब मैं क्या करूं क्या करूं, ऐसा करता हूं जल्दी से ऊपर चढ़ जाता हूं। अरे मिस्टी, मेरा पीछा छोड़ दो और मुझको जाने दो।
निक के बच्चे, बस एक बार मेरे हाथ आ जा, फिर मैं बिल्ली के साथ तुझे भी बंद करके भेज दूंगी दिल्ली।
ओहो गाइस, मैं क्या करूं क्या करूं, कहां छुपूं? हाँ, इसी कमरे में छुप जाता हूं। अब लगता है मिस्टी मुझको नहीं ढूंढ पाएगी। अरे मिस्टी, यहां से चुपचाप चली जाओ और मुझको बिल्ली ढूंढने दो। ओ वाह, मिस्टी तो गई, मगर अब मैं अपनी बिल्ली को कहां पर ढूंढूं? और ये आवाज कैसी आ रही है?
म्याऊं म्याऊं।
अरे बिल्ली की आवाज तो यहीं से आ रही है। ओ तेरी की, मेरी बिल्ली, चल आजा बाहर। ओ शिट, यहाँ पर तो ताला लगा हुआ है, मैं अपनी बिल्ली को बाहर कैसे निकालूं? जरूर यहीं कहीं कुछ तो होगा। अरे देखो, ये रही चाबी लाल और पिंजरे पर लगा हुआ ताला भी लाल, और लो हो गया कमाल। चल आजा मेरी बिल्ली, तुझको ले चलूं मैं यहाँ से। अरे भागो दोस्तों भागो, ये Scary teacher तो हाथ धोकर मेरे पीछे ही पड़ गई है। अब मैं क्या करूं क्या करूं क्या करूं? हाँ, यहीं से नीचे कूद जाता हूं, भागो।
ओए निक के बच्चे, इस बार तो तू बच गया, मगर अगली वीडियो में मैं पूरी तैयारी करके आऊंगी। और गाइस, और भी ज्यादा मजेदार वीडियो देखने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और दो गुना मजा लेने के लिए इस वाले वीडियो को भी देखो।